नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HRD MINISTER के एक इंटरव्यू के बारे में जो कि न्यूज़ आर्टिकल में छपा है आज सुबह। तो इस वीडियो में हम उसके बारे में ही बात करेंगे जिसमें उन्होंने बताया कि सभी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ किस दिन से शुरू हो सकते हैं और साथ में ये भी बताया है कि कब से आपके नए सेशन की पढ़ाई शुरू हो सकती है। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, ध्यान से देखें। इस वीडियो में हम उस न्यूज़ आर्टिकल को देखेंगे। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप ignou के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि ignou से रिलेटेड सभी तरीके की जानकारी आपको मेरे चैनल पर मिलेगी। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं school colleges to reopen after August says HRD minister, यानी कि सभी school colleges अगस्त में शुरुआत उनकी हो सकती है ओपन होने की। यहाँ पर से आप देख सकते हैं all school and colleges across the country shut since the implementation of nationwide lockdown due to corona virus. तो कोरोना वायरस की वजह से सभी school colleges 16 मार्च 2020 से बंद है, जैसा कि आप जानते हैं। लेकिन अब उनको खोलने के लिए HRD MINISTER का जो इंटरव्यू था उसमें उन्होंने कहा कि अगस्त में उनको खोला जा सकता है और मोस्ट प्रोबेबली यानी कि काफ़ी संभावना है कि 15 अगस्त के बाद सभी school colleges को वापस खोला जा सकता है और नए सेशन की पढ़ाई शुरू की जा सकती है। आगे यहाँ पर देख लेते हैं, after week of confusion among students, teachers and parents, Pokhriyal added we are trying to get declared all the result from the examination this session by August 15, यानी कि सभी तरीके के रिजल्ट जो है वो 15 अगस्त से पहले आ जाएं उसकी कोशिश की जा रही है। This means those exam which have already taken place and those which are taking place now, यानी कि जो एग्जाम हो चुके हैं और जो एग्जाम होने वाले हैं दो का रिजल्ट 15 अगस्त से पहले आ जाए उसकी कोशिश की जा रही है, जिससे कि 15 अगस्त के बाद आपकी नए सेशन की क्लासेस शुरू हो जाए। Pokhriyal also said that educational institute would reopen in phased manner. Green and orange zone would reopen their institute first and in order to maintain strict social distancing they would take place in two shift, यानी कि दो शिफ्ट में भी पढ़ाई हो सकती है। यहाँ पर दो शिफ्ट में पढ़ाई मुझे लगता है कि स्कूल्स के लिए की जा कही जा रही है, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। स्कूल्स में हो सकता है कि दो शिफ्ट में, एक मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट में पढ़ाई की शुरुआत की जाए, लेकिन कहा जा रहा है कि school colleges phased manner में खुलेंगे, पहले ग्रीन जोन में, ऑरेंज जोन में और फिर एंड में रेड जोन में खुलेंगे। According to the reports all teachers would wear mask, सभी को मास्क पहनना होगा, थर्मल स्कैन किया जाएगा, ये सब सारी गाइडलाइन जो है वो सारी आपको अपनानी होगी और आगे भी अगर कोई गाइडलाइन सरकार की तरफ से जारी की जाती है तो वो भी आपको अपनानी होगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि स्कूल और कॉलेजेस आपके लिए अगस्त से खुल सकते हैं, यानी कि नया सेशन जो होगा आपका अगले साल का जुलाई 2020 सेशन, उसकी क्लासेस अगस्त के बाद से शुरू हो सकती है। और स्कूल कॉलेजेस में पढ़ाई शुरू होने की तैयारी जो है वो 15 अगस्त के बाद से शुरू हो जाएगी, यानी कि 15 अगस्त के बाद आपकी फर्स्ट क्लासेस हो सकती हैं और उससे पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा, जिन भी एग्ज़ाम आपके हुए हैं और जो भी एग्ज़ाम आपके होने वाले हैं या नहीं होंगे, प्रमोट किया जाएगा, जो भी होगा वो 15 अगस्त से पहले हो जाएगा और 15 अगस्त के बाद नया सेशन शुरू किया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। इसके बारे में और भी अधिक जानकारी अगर आएगी तो मैं आपको लगातार सूचित करता रहूँगा, तो इसलिए चैनल पर लगातार बने रहिए। इस वीडियो में इतना ही।